हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है डॉक्टर निशा प्रजापति और आज हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं जिसका नाम है Gout. Gout को हम हिंदी में गठिया भी बोलते हैं दोस्तों। तो फिर हम जानते हैं कि Gout होता क्या है, गठिया होता क्या है, इसको हम बाकियों के जॉइंट पेन से कैसे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं और कैसे पता लगा सकते हैं कि हमें Gout हो सकते हैं या होने के चांसेस हैं। तो फ्रेंड्स, Gout क्या होता है? Gout एक टाइप का अर्थराइटिस है। तो फिर उसमें आ, मतलब अर्थराइटिस मतलब क्या होता है, जॉइंट का इन्फ्लेमेशन। कोई भी हड्डियों का इन्फ्लेमेशन को हम अर्थराइटिस बोलते हैं। तो Gout भी एक अर्थराइटिस टाइप ऑफ कंडीशन है जिसमें क्या होते हैं, छोटे-छोटे जो बोन्स रहते हैं उसमें सूजन आती है और उसका जो पार्ट रहता है वो सूजन के बाद वो गर्म, टच करने पे गर्म लगता है और स्टिफनेस आती है, अकड़न जकड़न आती है वो पार्ट में, और लैक ऑफ मोबिलिटी। इसका मतलब है कि वो मूवमेंट या वो काम करने पे पहले वजह जैसे काम करते थे वो एक्शन वो, वो काम नहीं कर पाते हैं अर्थराइटिस के कंडीशन में। तो फिर Gout भी एक फॉर्म का अर्थराइटिस है। तो फ्रेंड्स, Gout में क्या होता है, बेसिकली Gout में हमारे बॉडी में ना यूरिक एसिड ज़्यादा हो जाने की वजह से Gout की कंडीशन होती है। तो Gout में यूरिक एसिड आता कहाँ से है? जो हमारा किडनी रहता है फ्रेंड्स, किडनी हमारे ब्लड को फिल्टर करता है। तो ब्लड में से जो भी इम्प्योरिटी रहती है वो उसको बाहर निकालता है। तो फिर जो यूरिक एसिड भी रहती है वो भी दोस्तों, वो भी वो यूरिन, वो भी पेशाब के थ्रू वो किडनी बाहर निकालने का काम करती है। पर जो हमारा यूरिक एसिड रहता है बॉडी में बढ़ने लगता है, जिसकी वजह से क्या होता है, ब्लड में वो और ही एक्सेसिव क्वांटिटी में रहेगा और किडनी उसको बाहर नहीं निकाल पाएगी और वो ब्लड में बढ़ते बढ़ते जाएगा। तो ब्लड में वो स्टार्टिंग फेज में बढ़ेगा, फिर उसके बाद वो जो फिल्टर हो के भी उसमें यूरिक एसिड का क्वांटिटी ज़्यादा रहेगा तो वो पूरे बॉडी में सर्कुलेट होता है ब्लड। तो वो फिर जब हमारे जॉइंट्स में जाएंगे तो हमारे हड्डियों के बीच में यूरिक एसिड का डिपॉजिशन होता है, जिसके बाद से धीरे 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 वो चीज़ फॉर्म होती है और टोफी, टोफी जिसको बोलते हैं गांठ, जिसको हम गठिया बोलते हैं, तो हड्डियों के बीच में एक छोटा छोटा है ना गांठ जैसा फील होता है, वही उसी को हम कहते हैं collection of uric acid, uric crystal, है ना, छोटे छोटे गांठ हो जाते हैं, उसी कंडीशन को हम Gout बोलते हैं। तो दोस्तों अभी हम देखते हैं कि ऐसा क्या होता है यूरिक एसिड बढ़ता है। तो फ्रेंड्स, यूरिक एसिड बढ़ने का सबसे ज़्यादा मेन रीज़न है high intake of purine foods. Purine food जो होता है फ्रेंड्स, वही यूरिक एसिड को हमारे बॉडी में बढ़ाता है। प्यूरिन फूड्स मतलब क्या? ज़्यादा सॉफ्ट ड्रिंक्स लेने के वजह से, सॉफ्ट ड्रिंक्स हमारे जो कोल्ड ड्रिंक्स आते हैं, ब्रेवरेजेस आते हैं, वो लेने की वजह से, ज़्यादा अल्कोहल इंटेक करने की वजह से, ज़्यादा सी फूड खाने की वजह से, जो सी फूड होते हैं, है ना, शेल्स होते हैं, ऑयस्टर्स होते हैं, क्रैब्स होते हैं, ये सारा खाने की वजह से, और जो हमारे जो भी मीट में लिवर, लिवर जो इंटेक ज़्यादा करने की वजह से प्यूरिन का मात्रा ज़्यादा बॉडी में बढ़ता है, ठीक है।
उसकी वजह से यूरिक एसिड वो बढ़ने लगता है और किडनी का प्रॉपर फंक्शन नहीं हो पाता और Gout कंडीशन देता है। तो फ्रेंड्स, ये सारे उन लोगों में ज़्यादा बढ़ने के चांसेस होते हैं जो ये सारे इंटेक नॉर्मली हमेशा कर रहे हैं और इनको रेगुलेट नहीं कर रहे हैं, तो उनको Gout बढ़ने के चांसेस होते हैं। तो दोस्तों अभी हम देखते हैं जब ये सारा कंडीशन जब Gout में हो जाता है, है ना, तो फिर एग्जैक्टली दिखता क्या है। तो Gout सबसे पहले फ्रेंड्स हमारे टो में, हमारे जो पैर के जो जो पैर के जो उंगलियाँ हैं, है ना, बड़ी उंगली है वो जिसको टो बोलते हैं, वहाँ वो कलेक्शन स्टार्ट होता है दोस्तों। तो वहाँ ये क्या होता है, जैसे आप देख रहे हैं कि दो हड्डियों के बीच में छोटे-छोटे बबल्स जैसे चीज़ें दिख रही हैं, वो Gout क्रिस्टल्स होते हैं। तो वहाँ वो जमा होना चालू हो जाते हैं, वहाँ डिपॉजिट होना चालू हो जाते हैं। और जैसे नॉर्मल शेप रहता है दोस्तों पैर का, उससे वो बड़ा हो जाता है। बाजू के एरिया को वो साइनोवियल फ्लूइड जो हमारे हड्डी के कवरिंग रहती है उसको वो इन्फ्लेम कर देता है, वहाँ सूजन हो जाती है। और ये गांठ जमा होने की वजह से हमेशा पर्सन जब वो पैर को टच करेगा, हड्डी को टच करेगा, तो उसको लगता है वहाँ गांठ जमा हुई है। तो उस कंडीशन को हम Gout अर्थराइटिस बोलते हैं दोस्तों। तो फिर अभी हम आगे देखते हैं कि ये you know जैसे मैंने बताया high purine food, alcohol, kidney का जिसको प्रॉब्लम है पहले से उनको Gout होने के हंड्रेड परसेंट चांसेस है, क्योंकि किडनी ही एक ऐसे हमारे बॉडी में एक्सक्रीटरी ऑर्गन है जो कि हमारे बॉडी के वेस्ट मटेरियल को यूरिन के थ्रू बाहर करती है। तो फिर किडनी के जो भी डिजीज़ जिनको होते हैं तो उनको you know बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो सिम्टम क्या होता है दोस्तों? सबसे पहले सिम्टम होता है हमारे जॉइंट पे आ, सूजन आना, जॉइंट इन्फ्लेमेशन होना। जब सूजन आती है दोस्तों तो उधर सडन पेन होता है, है ना, पेन होता है और सीवियर जॉइंट पेन होता है। जॉइंट उधर सूजन आती है तो स्वेलिंग वो बाहर भी दिखती है। जॉइंट स्टिफनेस होता है जिसमें अकड़न जकड़न हम बोलते हैं। जहाँ भी सूजन आएगा दोस्तों वहाँ का फंक्शन करना वो बंद हो जाएगा और कभी-कभी हल्का हल्का फीवर फीवरिश भी जैसा लगता है। तो दोस्तों अभी कौन-कौन से सिम्टम्स हैं हमको इग्नोर नहीं करने चाहिए इनिशियल स्टेज में। तो सबसे पहले जो कि जो भी पेन है हड्डियों के वो अचानक बढ़ रहे हैं और बढ़ते बढ़ते वो तकलीफ में you know verse हो रहे हैं वो कंडीशन। और जो जिनको भी किडनी का कुछ भी प्रॉब्लम है, यूरिन का कुछ भी प्रॉब्लम है, वो भी you know वो भी ज़्यादा अवॉइड नहीं करना चाहिए। बोन पेन्स हो रहे हैं और अगर वो बेन बोन पेन्स अगर आपको एंटीबायोटिक से कंट्रोल नहीं हो रहे हैं और वो बढ़ते जा रहे हैं और कोई चीज़ें खाने की वजह से वो फ्लेयर अप हो रहे हैं, वो कंडीशन और बढ़ रहे हैं, तो ये सारे सिम्टम्स हमको इग्नोर नहीं करने चाहिए Gout में। तो अभी हम नेक्स्ट देखते हैं फ्रेंड्स स्टेजेस ऑफ Gout. जैसे मैंने आपको बताया सबसे पहले जब हमारी किडनी फ़िल्टर नहीं करती है, हमारे ब्लड में वो यूरिक एसिड जमा होता है, तब तक हमको कोई भी सिम्टम्स नहीं दिखते, तो हम इसको असिम्टोमेटिक Gout बोलते हैं। सेकेंड स्टेज क्या होता है दोस्तों? सेकेंड स्टेज ना जब वो ब्लड के थ्रू सर्कुलेट होके हमारे बॉडी में जाता है तो हमारे बोन्स में वो डिपॉजिट होता है, हमारे बोन्स में वो जमा होता है Gout क्रिस्टल। तो सेकेंड में क्या होगा, आपको थोड़ा सा you know pain start होगा थोड़ा सा, और कुछ कुछ टाइम में रह रह के आपको वो पेन you know बढ़ेगा, है ना। तो उसको सेकेंड को हम बोलते हैं इंटरमिटेंट Gout. इंटरमिटेंट मतलब अभी सुबह हो रहा है, फिर नॉर्मल हो जाएगा, फिर शाम को वो बढ़ेगा, उसको इंटरमिटेंट। लास्ट स्टेज है फ्रेंड्स क्रॉनिक टोफेशियस Gout. इसका मतलब क्या, टोफी जो होता है, टोफी मतलब जो कलेक्ट होके एक अलग ही गांठ बना देना, उसको हम टोफी बोलते हैं। तो फिर धीरे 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 वो जॉइंट्स के बीच में गांठ बनने लगती है, तो वो लास्ट स्टेज होता है क्रॉनिक टोफेशियस Gout. तो वहाँ गांठ जब बनेगी दोस्तों तो पैर के जो हड्डियाँ हैं उनका शेप अलग दिखेगा, उनमें एक अलग ही आपको गांठ जैसा फील होगा बाहर से। तो वो थर्ड स्टेज रहता है स्टेजेस ऑफ Gout के दोस्तों। अभी बहुत सारे कंडीशंस आते हैं जैसे कि ट्रिगर होता है जिसको हम फ्लेयर्स बोलते हैं, है ना। तो फिर अगर आपको Gout है, फिर भी आप अल्कोहल इंटेक कर रहे हैं, फिर भी आप बाहर के जो खाने हैं, जो फूड्स हैं, फिर भी आप ले रहे हैं, और अगर आपको किडनी का प्रॉब्लम है फिर भी आप उसको you know proper नहीं डाइट ले रहे हैं, तो वो जैसे ही आप खाएंगे तो वो पेन फ्लेयर अप होगा। इसका मतलब वो पेन तुरंत स्टार्ट होगा, ठीक है। Gout मिमिक्स मतलब क्या होता है दोस्तों, जब भी, भी हमारे बोन्स दुखते हैं तो हम क्या बोलते हैं कि हमें जॉइंट पेन हो रहा है, पर हमें समझने के लिए कि एग्जैक्टली ये जॉइंट पेन कौन सा जॉइंट पेन हो रहा है, तो हम उसको सूडो Gout भी, बहुत सारे कंडीशंस आते हैं जो Gout के जैसे ही दिखते हैं पर वो Gout नहीं रहते हैं। उसमें आरए भी होता है दोस्तों, रूमेटॉइड अर्थराइटिस, ठीक है, ये ऑटो इम्यून डिजीज़ है। आ, इसमें यूरिक एसिड का कोई लेना देना नहीं है, बट अगर आप Gout को डिफ्रेंशिएट करना चाहते हैं तो ब्लड टेस्ट इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ब्लड टेस्ट में हमेशा Gout के कंडीशन में यूरिक एसिड लेवल हमेशा ज़्यादा होता है, और ये सारे जो बाकियों के जो you know joint pain है, इन सारे में यूरिक एसिड आपको ज़्यादा नहीं दिखेगा, पर डिफरेंशियल पॉइंट है, अगर आपको जॉइंट पेन हो रहे हैं तो फिर आप अगर ब्लड टेस्ट कराएंगे तो आपको समझ में आएगा कि हमको Gout है या दूसरे टाइप का जॉइंट पेन है। नेक्स्ट हम Homeopathic medicine की बात करेंगे फ्रेंड्स। Homeopathic medicine में इसका हंड्रेड परसेंट क्योर है। आप एक प्रॉपर होम्योपैथिक फिजिशियन से ज़रूर कंसल्ट कीजिए, ये सिर्फ आपके नॉलेज के लिए है, आप सेल्फ मेडिकेशन मत लीजिए। तो हम कुछ Top 5 Homeopathic medicine की बात करेंगे जो आपके लिए बहुत हेल्पफुल है इन्फॉर्मेशन के पर्पज़ पे। फर्स्ट हम Homeopathic medicine की बात करते हैं जिसका नाम है कोल्चिकम। कोल्चिकम फ्रेंड्स वो कंडीशन में देखे जाते हैं जिनको चेंज ऑफ वेदर, जैसे ही अभी गर्मी का सीज़न है फिर उसके बाद बारिश का या ठंडी का सीज़न, मतलब जैसे चेंज वेदर होता है हड्डियों का दुखना चालू हो जाता है। और हड्डियों के दुखने के साथ साथ चेंज वेदर के साथ साथ मोशन, मतलब जैसे ही वो थोड़ा भी काम किए, थोड़ा भी बॉडी को मूव किए, हलचल किए और वो तकलीफ बढ़ जाती है। तो अगर ऐसे दोनों कंडीशंस आपको दिखे तो कॉल्चिकम Gout के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है।
नेक्स्ट मेडिसिन की बात करते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट मेडिसिन का नाम है लेडम पाल। फ्रेंड्स, इसमें एक पिक्यूलियर चीज़ देखी जाती है, इसमें जो भी Gout के पेशेंट रहते हैं वो हमेशा बोलते हैं उनका जो भी जॉइंट पेन स्टार्ट हुआ है वो from the downward to upward हुआ है। इसका मतलब पहले, सबसे पहले Gout का कंडीशन आपके पैरों से स्टार्ट होता है, फिर आपके घुटनों में आएगा, फिर आपके कमर में आएगा, फिर आपके ऊपर शोल्डर्स में आएगा, है ना। ये सारे मतलब नीचे से फीट से स्टार्ट होके, नीचे से स्टार्ट होके वो अप ऊपर जाता है, तो वो कंडीशन में लेडम पाल बहुत अच्छी एक्ट करती है। और इसके साथ साथ फ्रेंड्स उसको वो कंडीशन में ना उसको कोल्ड एप्लीकेशन, इसका मतलब ठंडे ठंडे पानी से उसको सेकाई करने से आराम मिलता है और गर्म सेकाई करने से उसको बिल्कुल तकलीफ होती है। तो अगर ऐसे कंडीशन दिखे तो लेडम पाल उसके लिए अच्छी मेडिसिन है। नेक्स्ट मेडिसिन की बात करते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट मेडिसिन का नाम बेंजोइक एसिड है। फ्रेंड्स, ये कंडीशन में, ये पेशेंट में हम देख सकते हैं जिनको Gout का, जिनको हड्डियों का तकलीफ तो है, इसके साथ साथ उनको जो यूरिन की प्रॉब्लम है, इसका मतलब जो पेशाब होता है वो बहुत ही स्मेल करता है और इतना स्मेल करता है कि वो पेशेंट जिसको ये तकलीफ हो रही है वो खुद भी वो बर्दाश्त नहीं कर सकता है। वो थोड़े ही दूर में ही वो इतना स्ट्रॉन्ग स्मेल होगा और उसका यूरिन का कलर ब्राउन होगा, डार्क ब्राउन कलर होगा। और बेंजोइक एसिड में फ्रेंड्स Gout के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है, उसमें भी गांठ बन जाते हैं हमारे बॉय हमारे बोन्स के बीच में। तो अगर ऐसे कंडीशंस दिखे जिसके साथ साथ यूरिन का भी प्रॉब्लम है, यूरिन बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, ऑफेंसिव ओडर है, तो फिर बेंजोइक एसिड उसके लिए अच्छी मेडिसिन है। नेक्स्ट मेडिसिन की बात करते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट मेडिसिन का नाम है antimonium crudum. Friends, antimonium crudum ये उस कंडीशन में देखी जाती है जिस कंडीशन में पेशेंट को Gout का तो तकलीफ है, उसके साथ साथ उनके जो पाचन क्रिया है, मतलब डाइजेस्टिव जो ट्रैक्ट है, उसका भी प्रॉब्लम होता है। इसका मतलब क्या होता है, आ, उनको Gout का है, फिर जब हम केस लेते हैं उनके बारे में तो उनको हम इनको उनमें ये भी पता चलता है कि उनका जो भी डाइजेशन है वो अच्छे से नहीं हो पाता। इसका मतलब क्या है, ये पेशेंट को भूख बहुत ज़्यादा लगती है और बहुत सारी कंडीशन इनका ओवर ईटिंग की वजह से तकलीफ़ें चालू होती है, ओवर खाने की वजह से, है ना। तो फिर अगर डाइजेशन डाइजेशन का प्रॉब्लम है, उसके साथ साथ Gout का प्रॉब्लम है, तो एंटीमोनियम क्रूडम उसके लिए अच्छी मेडिसिन है। और साथ में इसमें ये भी देखते हैं फ्रेंड्स, एंटीमोनियम क्रूडम के जो पेशेंट होते हैं उनकी स्किन भी बहुत ही फिल्दी रहती है, बहुत डर्टी लुकिंग स्किन रहती है, हमेशा स्किन का प्रॉब्लम उनको चालू होने लगता है, उसके साथ साथ Gout है और डाइजेशन का प्रॉब्लम है, तो फिर एंटीमोनियम क्रूडम उसके लिए अच्छी मेडिसिन है। नेक्स्ट मेडिसिन की बात करते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट मेडिसिन का नाम है सबाइना। ये स्पेशली फीमेल जो औरतें होती हैं उनमें अगर Gout है, उसके साथ साथ कोई भी रिप्रोडक्टिव सिस्टम का कोई भी डिजीज़ है, यूटेराइन ट्रबल है, तो फिर उसके लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है। जैसे कोई भी पेशेंट हो जिनको मेंसेस के प्रॉब्लम है, कोई भी पेशेंट है जो लेडी है उनको You know cyst का प्रॉब्लम है, पीसीओडी का प्रॉब्लम है और मेंसेस के इरेगुलरिटी है, है ना, तो प्रेगनेंसी या मेनोपॉज जो फिफ्टी फोर्टी फाइव एज के हो गए हैं उनको भी यूटरस का प्रॉब्लम है, उसके साथ साथ Gout का भी देखा जाता है जिसमें जॉइंट्स वेल होते हैं, जिसमें हमेशा पेन होता है मोशन करने पे और रेस्ट करने पे आराम मिलता है, तो ऐसे कंडीशन में सबाइना उसके लिए अच्छी मेडिसिन है। तो ये है फ्रेंड्स कुछ top five homeopathic medicine. Hope आपको मेरे बताए गए वीडियो पसंद आई। अगर आपको ये वीडियो में कोई भी क्वेरी है आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.